हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो पॉलीटेक्निक की होने वाली odd semester की परीक्षा जो कि 25 जनवरी से होना प्रस्तावित है और अब गिनती के ही चार से पाँच दिन आपके पास शेष बचे हैं, तो ऐसे में क्या आपकी परीक्षा फिर से पोस्टपोन होगी या नहीं होगी? क्योंकि अभी काफ़ी सारी एग्ज़ाम के लिए प्रक्रियाएँ बाकी हैं और उनको जो है Bteup ने अभी भी पूरा नहीं किया है। जैसे आपके अभी एग्ज़ामिनेशन सेंटर वगैरह नहीं दिए हैं, मात्र पाँच दिन आपके शेष बचे हैं। तो ऐसे में आपकी जो परीक्षा है वो पोस्टपोन होने वाली है, ऐसी संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। और Bteup के रूल और रेगुलेशन यही कहते हैं कि लगभग आपकी परीक्षा जो है अब पोस्टपोन हो जाएगी। तो सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आखिर आपकी परीक्षा जो है वो पोस्टपोन होने वाली है और किस आधार पर आपकी पोस्टपोन होगी। और इसको लेकर जावेद मुस्तफ़ा सर ने भी यहाँ पर ट्वीट किया है कि आपकी जो परीक्षा है वो पोस्टपोन होनी चाहिए। इन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि पॉलीटेक्निक प्रथम सेमेस्टर यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर के छात्रों की पढ़ाई नहीं हुई है, ऐसे में परीक्षा तिथि बढ़ाई जानी चाहिए। और इन्होंने काफ़ी सारे बच्चों से सवाल भी पूछा है कि कितने पॉलीटेक्निक स्टूडेंट्स चाहते हैं कि विषम सेमेस्टर की जो परीक्षा है वो 25 जनवरी से आगे पोस्टपोन कर दी जाए। देखिए, क्योंकि जो सेकंड ईयर का और जो फाइनल ईयर का बच्चा होगा वो यही चाहेगा कि जो आपकी परीक्षा है वो 25 जनवरी से हो जाए, कोई डाउट नहीं है। लेकिन जो फर्स्ट ईयर में बच्चा आया है, यदि आप फाइनल ईयर या सेकंड ईयर में आप यदि फर्स्ट ईयर की जगह पर होते तो आप क्या करते? आपकी परीक्षा जो 25 जनवरी से आप जो है 7 दिसंबर से एडमिशन लेकर आए, मान लीजिए कि आप 7 दिसंबर से एडमिशन लेकर आए और आप 25 जनवरी से आपका पेपर हो जाएगा, तो मुझे नहीं लगता कि आप इस पर एग्री होंगे। तो यही कंडीशन है लगभग फर्स्ट सेमेस्टर के छात्रों का कि उनकी जो अभी सिलेबस वगैरह कंप्लीट नहीं हुआ। और आपको भी पता है कि जब भी आप फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेकर आते हैं तो अब आपको जो है उतना नॉलेज नहीं होता है कि कैसे पढ़ना है। महीने खान तो लग जाते हैं सिलेबस वगैरह समझने में कि कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें। तो ऐसे में आपकी परीक्षा जो है वो 25 जनवरी से कराई जा रही है, तो काफ़ी सारे बच्चों को यहाँ पर समस्या है और काफ़ी सारे बच्चे ये भी चाहते हैं नहीं बहुत हुआ, पहले जो परीक्षा 25 दिसंबर से होनी थी डेट बढ़ी, 7 जनवरी आई, 7 से पोस्टपोन हुआ 25 से, अब 25 पर भी पोस्टपोन हो जाए। तो जिन बच्चों ने तैयारी की है वो भी चाहते हैं कि आपकी परीक्षा जो है वो 25 जनवरी से हो जाए। तो देखिए यहाँ पर यही कंडीशन हो सकती है अगर परीक्षा पोस्टपोन होती है तो, खासकर फर्स्ट ईयर की भी परीक्षा है जो वो फिर आगे जाएगी, क्योंकि जो जो फाइनल ईयर के और जो सेकंड ईयर के छात्र हैं उनको पर्याप्त समय यहाँ पर पढ़ने के लिए दिया गया है। हाँ, यहाँ पर जो एग्ज़ाम शेड्यूल जारी हुआ था उसमें थोड़ा प्रॉब्लम था, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि वहीं तीसरे व पाँचवें सेमेस्टर के कई छात्रों ने ईमेल्स के माध्यम से परिषद में परीक्षा में जो गैप है उसको ना देने का मुद्दा उठाया है। यानी कि जो आपने अपनी स्कीम वगैरह देखी होगी लगातार सारे पेपर कर दिए गए हैं। तो इसको लेकर काफ़ी सारे छात्रों ने बोर्ड तक अपना ईमेल भेजा था और बताया था कि भाई ये ये प्रॉब्लम है, तो आपकी जो परीक्षा है वो शेड्यूल अपडेट होगा।
चाहे आप सेकंड ईयर के हों या फाइनल ईयर के हों, आपका है जो शेड्यूल है वो फिर से अपडेट होगा, ऐसा संभव है क्योंकि आपकी परीक्षा में गैप नहीं है। और बात करें फर्स्ट ईयर के बच्चों की, तो भाई फर्स्ट ईयर के बच्चों का लगभग 90 परसेंट चांस है कि वो आपकी जो परीक्षा है वो आपकी 100 परसेंट पोस्टपोन होगी, क्योंकि Bteup का जो रूल है, जो नियम है, परीक्षा नियम है 2016 का तीन का, अभी आपने पिछली वीडियो देखी होगी तो आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ। वहाँ पर साफ-साफ लिखा है कि जब आप कि यहाँ पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेकर आते हैं तो मैक्सिमम 90 दिन की क्लास चलनी चाहिए, छुट्टी वगैरह छोड़कर, तभी आपके जो है सेमेस्टर एग्ज़ाम कंडक्ट हो सकते हैं। तो उम्मीद यही है 90 परसेंट की फर्स्ट ईयर के बच्चों का जो है एग्ज़ाम वो आगे की ओर बढ़कर जाएगा। और जो फाइनल ईयर के छात्र हैं, देखिए आपका भी शेड्यूल लगभग लगभग अपडेट होगा क्योंकि गैप वगैरह नहीं है। बाकी आप अपने सेमेस्टर एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए, चार से पाँच दिन का ही टाइम बचा है। अब बोर्ड की तरफ से देखते हैं कि ऑफिशियल नोटिस कब की जारी किया जाता है परीक्षा पोस्टपोन होने को लेकर। तो आई थिंक आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। देखिए काफ़ी सारे बच्चे अब ये भी चाहते हैं कि नहीं यार बहुत हुआ, पच्चीस परीक्षा जो है वो पच्चीस से ही होनी चाहिए। तो आप पच्चीस मान के तैयार कर, तैयारी करिए, डेडलाइन आप पच्चीस ही मानिए, किसी भी प्रकार की मेहनत में कोताही मर जो है वो अपना ढीला पाही मत करिएगा, आप पढ़ते रहिए। बाकी जब बोर्ड की तरफ से ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा परीक्षा पोस्टपोन होने के लेकर, तब की तब देखेंगे। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।